पाकिस्तान है जैसा उसका नक्सा है यह आप नक्सा पाकिस्तान का देखेंगे तो बिल्कुल-बिल्कुल कुत्ते जैसा और उसकी हरकते भी कुत्ते जैसी हैं जियासा, पाकिस्तान है कि मांगता ही नहीं, एनसे अजी डुबाल के सामने आमना सामना हुआते है, S.C.O के मीटिंग में, लेकिन जब एनसे डुबाल ने लसकर और आतंकी संगटन है, उसको लेकर के, जब उनने पूल पट्री खुलना सुरू किया, तो पाकिस्तान कैसे कु आपको इस वीडियो में दिखाने जा रहा हूँ, आज पाकिस्तान जो हर मंच पर भारत के खिलाप साजिस रष्ता है, आज अस्यों की मीटिं में कैसे वो नंगा हुआ है, और FATF में, FATF में जा करके वो भारत को लेकर के कंदी राजनीती कर रहता और वहां भी उसकी ठु भारत ने संगाई, ऐसायोग संगटन जिसे S.C.O. काते हैं कि मीटिंग को लेकर के आतंगबाद के मुद्धे पर पाकिस्तान की सिट्टी पिट्टी गुम कर दिया है, S.C.O. देशों के राश्टे सुरच्छा सलाकार N.S.A. की मीटिंग भी थी, और भारत ने सीमापार आ तंकी संगटन, लस्करे तवेबा, और जैसे मुहमद का वहाँ पर नाम लिया, और कहा, S.C.O. के सबी देशों को इनके खिलाफ कारवाई सुनस्चित करवानी चाहिए, अब इसमें अगरतनिक बिदेरी हुई, तो पाकिस्तान जैसे, पाकिस्तान का बिना नाम लियो है, ऐ जो दुनिया के लिए मानावता के लिए संसार करने वाले हैं, अब कहीं न कहीं हर हदे पार कर जाएंगे, इस बार तरजाकिस्तान की बात करें, तो तरजाकिस्तान की राजदानी दुसाबे में, ये S.C.O. के मीटिंग हुई जिसमें पाकिस्तान के N.S.C. मुहिद महाद 38 साल का आतंकवादी है, उसकी उम्र ही साब दर्साती है, कि वो यूवा आतंकवादी है, जो कि जैसे मुहमद और लस्करे तयाब और दौरह आपाइंड किया गया है, अब ऐसे में 38 साल का छोटा सा, मजला सा, बच्चा और डोपाल के सामने क्या उश्क्याओकात होत पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में डालने के लिए वो ब्लैक लिस्ट में तरह बढ़ रहा पाकिस्तान, पाकिस्तान पर FATF के इस बड़े फैसले के कुछ घंटों पहले डोबाल ने जैस के लस्कर के खिलाप S.C.O. देश का प्लान थमाकर मास्टर स्टोक चल दिया, ऐसे मे पाकिस्तान का इस से बच कर निकलना नमुम्किन दिख रहा था, संभावना ज़्यादा है कि पाकिस्तान अब भी FATF की ग्रे लिस्ट में ही बना रहेगा, चीन और रूस के सामने पाकिस्तान के आतंके सेनटनों के बारे में बोल कर, भारत निया प्रत्यच रूप से इन द उन्हें देशों पर इमरान खान सरकार के मदद ना करने का भी दभाव बढ़ा दिया है, उदर दुनिया भन में देशों को भी सीधा संदेश गया है कि पाकिस्तान आज भी आतंक का स्पॉंसर बना हुआ है, और साब तोर पेबाद NCR जी डोबाल में मोटी मीटिंग में कह दिया है, पाकिस्तानी अलकाइदा, आपके जी कि पाकिस्तानी आतंक बाद के खिलाब कारवाई पर जोड डोबाल ने SEO के सदर सिदेशों के रास्टे स्रच्छा सलाकारों से कहा कि हत्यानों की स्मगलिंग के लिए आतंक बादियों दोरा ड्रोन समेत अन नई नई तकनिक, नई नी तकनिकों के इस्तेमाल पर नजर रखने की दरकार है, उनने भी कहा आतंक बादी संग्ठन को डार्क बेव, आर्टिफिसिल इंट्रिजेंस AI, ब्लाक चेन और सोसल मीडिया का दुरुपियोग यहां पर कर रहे हैं, डोबाल ने भी कहा कि हमें आतंक बादियों के इ सीमा पार आतंक बादी गत्विदियों में सामिल पाकिस्तानी संग्ठनों के खलाब कारवाई का साब तोर पे हां खाका पेस किया था, अनिस से अजित डोबाल ने सीधे तोर पर पाकिस्तान के आतंक बादियों लस्करे तौबा उन सब का नाम लेकर साब कर दिया, कि अब S.C.O. देसों में जो भी इनके खलाब कारवाई सुनिशित करवानी होगी, नहीं तो अब पाकिस्तान को किसी भी हालत में यहां से आगे अब नहीं जाए सकता, तो यह डोबाल का जो यह प्लान था, यह कहीं ने कहीं पाकिस्तान के लिए एक तरह से मादा मौली ख़बर थी, अफगानिस्तान में सक्री हो रहा है, अब S.C.O. में अत्रावत कर दोबाल ने अफगानिस्तान के ताजा हलात पर भी कहा, कि वो दो दसकों में जो प्रगती हुई है, उसका संवर्चन जरूरी है, उन्होंने कहा कि अफगानियों को कल्यार को सर्बोच प्राति मिक्ता मिलनी चाहिए, भारत है, अफगानिस्तान के लिए गठित S.C.O. कॉन्टेक्ट का ग्रुप का पूर समर्दन करता है, और हमें और ज्यादा सक्रेक कर रहना चाहिए, डोवाल ने अफगानिस्तान के कनेक्ट्विटी बढ़ाने की जरूरत पर भी यहां जोड़ दिया, उन्होंने कहा कनेक्ट्विटी बढ़ने की आर्थिक संवर्दियों आती है, और बिस्वास की बहाली होती है, चाह बहर आई गतबात एंग्रीमन जैसी पहल इसका उधार है, आफगानिस्तान पर पाकस्तान को मोतोर जबाब इधर पाकस्तान के बिदेश मंतरी महमत कुरेशी ने भी जब पाकुगानिस्तान के भारत की बढ़ती भूमका पर आपत्ति दर्ज की, तो भारती बिदेश मंतराले ने उस से क्या दिया, उन्होंने कहा कि यह अफगानिस्तान के लोगों को पर से मिन भारत करता है कि वो किसे एक अपना साज़ीदार बनाएंगे और किस हद तक दर्सर कुरेशी ने कहा कि भारत को अफगानिस्तान में जरूरत से ज़्यादा तबज्यो दी जा रही है, क्या है SEO को अब आपको बता दूँ, यहाँ पर SEO को क्या है उसके वारे में थोड़ा समझा दूँ आपको, SEO जो है रूस, चीन, करजिकिस्तान, कजाखिस्तान, चरजिकिस्तान और बेकिस्तान रास्चा दर्च्छों ने वर्स 2001 में संगाई की SEO की नियू रखी थी, भारत को वर्स 2005 में इसमें आप जर्बन मनाए गया था, बारे साल बाद 2017 में भारत और पाकिस्तान SEO का अस्ताई सदस बना दिया गया, SEO को अमेरिका के निरत्युत में वाले North Atlantic Treats Organization नाटो का समकच समझा जाता है, अमेरिका, फ्रांस, जर्मनी, इटली, यू के समेत, कुल 30 देश जो हैं, वो न ने कर दिया था, इस वीडियो को मैं आखात्म करूंगा, आप से अनुरूत करूंगा, वीडियो को जादे जादे शेया करें, मैं मारस मिस्रा, दैनियू जोशन का मैनेजिन डारेक्टर, आपके लिए एक ऐसी पत्र का पहली बाराई है, जो सिर्फ सच दिखाएगी, अब ये सी के एस्पारेंट समझे हर मुद्दों को गहराई में जाकरके, इस नए लेक में आपको मिलेगा नए संसत्भावन के निर्माट से संबंधित सारी जानकारी, मैं भी सालिया दो, आप तक आप लोगों ने हमें टीबी पे देखा, लेकिन अब हमारे लेक आपको द मैं मारस मिस्रा, देनियू जोशन का मैनेजिन डिर्क्टर आपके लिए एक ऐसी पत्र का पहली बाराई है जो सिर्फ सच दिखाएगी